हाय फ्रेंड्स, ठंडियाँ शुरू होते ही जो फटी एड़ियों की समस्या होती है ना, ये बहुत ज़्यादा हो जाती है। आज मैं ऐसी रेमेडी बताने वाली हूँ जो कि बिल्कुल सरल तरीके से बताऊँगी और बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। अब ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये हमारी दादी, नानी, मम्मी लोग जो है ना, फटी हुई एड़ियों से परेशान रहते थे, उन्हीं से ये चली हुई आ रही है। तो हम इसे बनाना शुरू करते हैं और बिल्कुल इजी तरीके से बताऊँगी घर के ही सामान से ज़ीरो बजट में। अब देखिए मैंने ले लिया यहाँ पर व्हाइट वाली मोमबत्ती। ये देखिए व्हाइट कैंडल मैंने ले लिया और अगर आपके पास व्हाइट कैंडल हो ना तो आप व्हाइट कैंडल ही लीजिए, क्योंकि जो कलरफुल कैंडल होती है ना तो कलर उसमें डाला रहता है, वो हमारी स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छी नहीं होती है। तो देखिए मैंने व्हाइट वाली कैंडल ले ली है तो आप व्हाइट कैंडल ले लीजिए, अगर ना हो तो आप कलरफुल भी ले सकते हैं। अब देखिए इसे मैं ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट कर रही हूँ और ग्रेटर की हेल्प से ना इजीली ग्रेट हो जाती है। आप इसको चाकू से भी पतला पतला काट सकते हैं, बारीक बारीक कट जाता है चाकू से भी। अब देखिए आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए जितनी आपको नीड हो, जितना आपको बनाना हो। मैंने देखिए इस तरीके से मैंने दो चम्मच के करीब ये क्रश कर दिया है और जो ये ग्रेटर है ना, इसमें हम गर्म पानी डालेंगे तो ये भी इजीली इससे साफ हो जाएगा गर्म पानी डालते ही। अब मैंने यहाँ पे ले लिया है एक पीस एलोवेरा का। अगर आपके पास फ्रेश एलोवेरा है तो आप फ्रेश एलोवेरा लीजिए, नहीं तो आप एलोवेरा जो जेल मार्केट में आती है ना, वो वाली जेल भी आप ले सकते हैं। अब देखिए अब हमें करना क्या है, मैंने ले लिया है बाउल। अब बाउल में मैं डालूँगी सरसों का ऑयल। अब हमें देखिए हमें यहाँ पे सरसों का ऑयल ही लेना है, कोई सा और ऑयल हमें यूज नहीं करना है। मस्टर्ड ऑयल जो होता है इसमें बहुत अच्छी हीलिंग पावर होती है, तो ये हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है। अब मैंने चार चम्मच यहाँ पे लिया हुआ है सरसों का ऑयल। अब ये रेशियो है इसका कि दो चम्मच अगर आपको मोमबत्ती का क्रश क्रश किया हुआ जो आपने मोमबत्ती है वो चूरा अगर आपको दो चम्मच मैंने लिया हुआ है, मेरा जो मोमबत्ती का चूरा है वो दो चम्मच है, इसलिए मैंने चार चम्मच ऑयल लिया हुआ है। तो इसका रेशियो है कि इसका डबल हमें लेना है, जितने भी आपकी मोमबत्ती है उससे हमें डबल लेना है। अब देखिए जो एलोवेरा है ना, एलोवेरा को देखिए इस तरीके से मैंने काट लिया है बीच में से और इसकी जेल हम निकाल लेंगे। अब एलोवेरा के फायदे तो हम सबको पता ही है कि एलोवेरा हमारी स्किन के लिए कितना ज़्यादा अच्छा होता है। अगर फ्रेश एलोवेरा है तो और ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि फ्रेश एलोवेरा का तो रिजल्ट मतलब मैं क्या ही कहूँ। तो फ्रेंड्स फ्रेश एलोवेरा मैंने ले लिया और इसकी ना जेल देखिए मैं चम्मच की हेल्प से इस तरीके से निकाल ले रही हूँ। और जो आप ना इसी तरीके से निकालिए, क्योंकि जो अगर हम इसको तेज की निकालेंगे ना तो इसमें से क्या होगा कि पीस से पूरे निकल जाएँगे, कत्थे कत्थे से निकल जाएँगे पूरे और वो उसमें अच्छे से मिक्स नहीं हो पाएँगे। तो देखिए इस तरीके से हल्की हल्की चम्मच को वहाँ पे रगड़ते हुए तो जो जेल है इजीली निकल जाती है और पूरी मतलब पूरी मिक्स होके निकल रही है अच्छे से लिक्विड फॉर्म में। देखिए अब देखिए, इसे हमें डालना है, जो सरसों का ऑयल हमने लिया है ना, उसमें मैंने ये डाल दिया है। अगर आपके पास विटामिन ई की गोलियाँ हैं तो आप उसमें, इसमें दो गोली विटामिन ई का भी डाल दीजिए। उसमें जो ऑयल होता है ना, वो ऑयल आप इसमें डाल दीजिए। अब देखिए, इस तरीके से जो मेरी मोमबत्ती है ना, क्रश की हुई, वो भी मैंने इसमें डाल दी है। अब हमें करना क्या है, अब हम चलेंगे गैस की तरफ़। देखिए, एक मैंने छोटा सा तड़का पैन मैंने ले लिया और जो हमने सारा मिलाया हुआ था ना, वो मैं इसमें डाल दूँगी। अब हमें गैस ऑन करना है और जो एलोवेरा जेल है ना, उसे हमें इसमें अच्छे से पकाना है। अब जो एलोवेरा जेल हमने डाली थी, उसकी वजह से इसमें बनेगा झाग। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रही तो आप बर्तन बड़ा लीजिए, क्योंकि जब झाग बनेगा तो ये बाहर तक आएगा। अब मैंने यहाँ पे छोटा ही बर्तन ले लिया था तो मुझे बाद में लगा कि बर्तन थोड़ा बड़ा लेना चाहिए था। देखिए, इस तरीके से जैसी ही मोमबत्ती जो होगी ना, वो मेल्ट होना शुरू हो जाएगी, क्योंकि हमने क्रश की हुई है ना, बहुत जल्दी मेल्ट हो जाएगी। अब देखिए झाग इसमें बनना शुरू हो गया। अब देखिए झाग पूरा ऊपर तक आ रहा है तो मुझे इसलिए गैस कम ज़्यादा करनी पड़ रही थी बीच बीच में। अब जब तक आपका झाग बंद होना शुरू नहीं हो जाता, तब तक आप इसको गैस को ऑन रखेंगे। अब जैसे ही झाग ये पक जाएगा ना तो ये अपने आप ही जो झाग होगा ना, वो नीचे बैठ जाएगा। ये एलोवेरा जेल इसमें पूरा मिक्स हो जाएगा, पूरा अच्छे से पक जाएगा और जो झाग होगा ना, वो नीचे बैठ जाएगा तो आप उसके बाद गैस बंद कर दीजिए। अब देखिए इसमें मैंने एक चुटकी भर नमक डाला हुआ है, सिर्फ़ एक चुटकी। अब ये जब ठंडा हो जाए ना, अगर आपके एलोवेरा की जो उसमें गांठें सी बनी हुई हैं तो आप इसमें से इस टाइम पे इसे निकाल दीजिए। अब इसे ठंडा होने के लिए रख दीजिए, जब तक ये थोड़ा थोड़ा सा गुनगुना हो, ज़्यादा ठंडा हमें इसे नहीं करना है। और देखिए मैंने इसमें एक चम्मच भर के देसी घी डाला हुआ है। और अब ये थोड़ा थोड़ा गर्म है और देखिए इसी टाइम पे हम इसे कोई सा आपके पास डब्बा हो, कोई कंटेनर हो, छोटा सा क्रीम वगैरह के होते हैं तो उसमें आप इसे डाल दीजिए, क्योंकि अगर ये जम जाएगा ना, फिर ये इसमें नहीं जाएगा, ये इसी में जम जाएगा। तो देखिए, मैंने ये डाल दिया लिक्विड फॉर्म में ही अभी ये है, बिल्कुल क्रीम बेस बना हुआ है और बहुत ही अच्छा है ये। एक बार आप इसे ज़रूर बना के देखिए, क्योंकि जो ये जो हमने बनाया है ना मोमबत्ती की जो क्रीम बनाई है, ये जो फटी हुई एड़ियों के लिए तो वरदान है बिल्कुल। और पहले दिन से ही आपको रिज़ल्ट दिखना शुरू हो जाएगा। आप क्या करिए, लगाने की ट्रिक इसमें यह है कि आप सबसे पहले पैरों को धो लीजिए और उसके बाद पैरों को अच्छे से ड्राई कर लीजिए। अब उसके बाद हमने ड्राई कर लेने अच्छे से और कोशिश करिए कि इसको रात को ही लगाइए। अगर आपकी एड़ियाँ ज़्यादा फटी हुई हैं तो आप सुबह भी लगा सकते हैं और पैरों को वॉश कर लीजिए और अच्छे से ड्राई कर लीजिए। उसके बाद आप जो हमने क्रीम बनाई हुई है ना, इसे हम करेंगे अच्छे से अप्लाई। अगर आपकी एड़ियाँ ज़्यादा फटी हुई है तो आप ज़्यादा क्वांटिटी में लगाइए, लेकिन एक बार इसे बनाइए ज़रूर, आपको रिज़ल्ट आपके आँखों के सामने होगा। एक बार बनाइए तो सही, तभी तो रिज़ल्ट का पता चलेगा। अब देर मत कीजिए, देखिए मैंने ले लिए क्रीम और क्रीम को ना अच्छे से हमें हाथों में, पैरों में लगा लेना है और इसके बाद हमको सॉक्स पहननी है और आराम से सो जाना है। नींद भी बहुत अच्छी आएगी। सुबह जब आप उठेंगे ना, उसके बाद आपको गुनगुने पानी से अपने पैर धो लेने।
और उसके बाद आप चाहें तो फिर दोबारा से लगा लीजिए और फिर अपनी सॉक्स पहन लीजिए। और देखिए इतना अच्छा इसका रिज़ल्ट होता है कि मैं तो विंटर में इसी को बना लेती हूँ और पूरी विंटर इसी को ही लगाती हूँ, क्योंकि मैंने अपनी मम्मी से सीखा है ये चीज़ बनाना। दादी नानी से ये चीज़ चला हुआ आ रहा है, ये बहुत पुरानी रेमेडी है, ये आज की रेमेडी नहीं है, इसे मैं नहीं बना रही हूँ, ये बहुत पुरानी रेमेडी है, लेकिन मैं तो आपके साथ बस शेयर कर रही हूँ। लेकिन आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए बना के। अब देखिए इस तरीके से हमें पहन लेने सॉक्स, और विंटर का सीज़न है, सॉक्स तो अच्छे ही लगते हैं, गरम गरम मज़ा आता है।
हो जाएँगे। और देखिए ना ही हमें इसे बनाने में कोई मेहनत लगी है, ना ही कोई पैसा लगा हुआ है।
अब देखिए सॉक्स पहनने के बाद हम आराम से सो जाएँगे। और सुबह आप देखेंगे ना तो मतलब आपको यकीन नहीं होगा कि एक ही रात से ही रिज़ल्ट दिखना शुरू हो जाएगा और एक हफ़्ते में तो आपके पैर कैसी कितनी भी आपकी फटी हुई एड़ियाँ हैं, आपकी फटी हुई एड़ियाँ बिल्कुल ठीक हो जाएँगी।
और बिल्कुल इतनी जल्दी इजी तरीके से बन जाता है और ज़ीरो बजट में बिल्कुल बन जाता है। और देखिए उसके बाद आपको सॉक्स ज़रूर पहनने इसको लगाने के बाद और मतलब दो से तीन दिन में ही आपके हाथ पैर बिल्कुल ठीक हो जाएँगे।
ये देखिए मैंने सॉक्स पहन लिए और बस वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए।
वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।
अपने नियर और डियर में शेयर ज़रूर कीजिए।
अपने नियर और डियर में शेयर ज़रूर कीजिए।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।